असलाम वालेकूं वालेसलाम रहा है असलाम रहा है असलाम रहा है आपकी मेरी बात हुई थी जो नेट वी शाय चलाए गई थी जी तो माशाला काफी लोगों को फाइदा हुआ उससे मुझे किसी ने एक आडियो भेजी है 33 मिट के करीब थी जिसमें मतलब यह बताने कोशिश किये कि जो हमारी बात हुई थी उसमें देवबन के जो है कुछ हजरात का भी नाम आया था तो उसमें यह 33 मिट में साबित करना चाह रहें पता नहीं वो कौन थी उन्होंने नाम भी नहीं बताया है अपना क्या आफ्टा आपने भी शाहिए पता नहीं है तो मैंने मुला यार भी मुझे बेजा गया तो मैं बड़ा ताजूर में आगया मुला यार ऐसी तो हमारे कोई बात हैं नहीं होई थी नहीं तो हम लोग खुद देवबन दी हैं जी जी तो उसमें यह साबित करने कोशिश की जा रही है कर लिए मेरे को एक साथी में भेजा फिर उसने मुझे फोन बिक्या उससे मेरी बात हुई अब कुछ लोग शायद वो आडियो बे चला रहे हैं नहीं मैं उनकी वो आडियो जो मैं पूरी सुन भी नहीं पाया था वो कौन साथी है और उनको चाहिए ता कि मुझे फोन कर ल लिए तो उसको जनरला हिस करके उन्वान ये रिखा मैसेज का जो मैसे चल रहा है अडियो तो मैसेज का ऊन्वान ये है यह है आफ़ताव सिद्धी की वलमा ये देवन और आकाबीर वलमा ये देवन की शान में गुस्ताखी अब ये देखो और उसके पर और वार्डियो के अब ये देखो पूरी बाड़ियों में उसने ये तासूर देना चाहरा है कि ये वल्माइद देवन्द जो इतनी कुर्बानिया दिये आज उन्मी और उन्माइद देवन्द के खिलाफ आफ़ता सिद्धिकी में उसका की लिए नेट पे आपके यतने सारे क्लिप हैं फजाल आमाल के उसमें आपने रद में काम किया है वो सब भूल के फरामोश कर दिया उसमें अहले बातिल का हर जमाने में यह शेवा रहा है कि बातिल यह काम करता है कि यह तो अहले शूराई बंदा था कोई कि यह उस ओडियों में यह भी लिख रहा है कि मेरी इस ओडियों को आफ़ताब सिद्धिकी और अमारत वालों तक पहुंचाएं तो इसका मतलब यह खुद शूरा ही मेंबर है तो बात यह होती है ना कि जब इनके पास दलाईल अब खुतम हो गया है और मैंने उसमें इतनी वजाहत की कई लोगों ने मुझे इत्मिनानी का इजार किया है बाइशूरा अमारत का मसला आपके फजल आपके बात से अल्ला के फजल से हमें समझ में आय इसे जब से कई फोन है मुझे भी है onda में जादा नहीं चाहता रुस्त अन्दर वह चंड बाते उसने इसी कहीर में उसकी कम फेहिका या उसका मीं भू रहा आइस पहले उसने का यह माना थोड़ी मैंने लिया है कि मजाहिर वाले जो है वो तब्ध कर रहे हैं और घोड़े मखवाली यह जा रही हो अद अलवारे लेके दिया वहर ला करने जा रही हैं जिए जग का माना नहीं इस सूरत में मैंने कहा इल्मी जंग इसको कहते हैं मौला साथ शाब पर जो पहले मौकिफ आया दियुबन से उस मौकिफ के मराजे मौला सलमान मजाहिर ने लिखा मजाहिरी नदवा में मौलाना अनीस नदवी जिनके तीन किताब्चे छपे हुए हैं वो मैंने लगनों से मग इसका मतलब यह नहीं था कि एक दूसरे में जंग अब खाले अगर कहें कि आफटार कि कह रहा है दोनों में जंग छिड़ गई है अब दिखों इसको माना इल्मी जंग का माना हर जमाने में रहा है हर जमाने में जो है वो लोगों ने एक दूसरे से इल्मी एक्तिलाफ किया है और अगर उसको आप इल्मी जंग कहो तो फिर उसमें कोई गुना की बात नहीं है मभाइस हमेशा हुई है आप समझें अब और एक दो बाते कहें कि आप सब सिद्धिकी ने ग्रेजुशन किया है इसका दीन से क्या तालुक है और दीन को क्या जाने यह यानि इस डिग्री से दीन का क्या तालुक है तो मैंने कब कहा कि मेरी एंब्या की डिग्री आलिम की डिग्री की तरह है हाँ भाई मैंने कभी इसको कहा कि मैं पढ़ा लिखा हूँ और मेरी M.B.A. की डिगरी है तो गोया कोई आलिम में से बात नहीं कर सकता है और कभी मैंने ऐसा मुझारा भी किया अपनी अमल से हम तो अपनी जहालत के बावजूद अपनी कम इल्मी के बावजूद नाइहली के बावजूद हमारे जहिन में जो कुछ अल्ला रभ लिखे डालता है हम तो हमेशा अकावित देवबन कर दिफा करते हैं आज मैं कहता हूं यह जो आदमी है इन्होंने कहा है इन्होंने कितना दिफाई काम किया है दिवबन के तालुक से और मैंने कितना किया मैं कंपैर नहीं करना चाहता है मेरा अजर मेरा अल्ला के पास है मुझे कोई बरतरी नहीं इन्होंने कितना काम किया मुझे तो मा बेहन की गाली दिए इक लोगों ने माबहन की गाली दिया एक बंदा मुझे मिला रोड काया एंदी मलवी मुझे कहां में तेरे एरिये में आके तो अधुकर महारूंगा मैं तुम खाल लगा समारेगा वही बात रिपीट की अश्रेवली थानवीर रहमतुला उसने बहुत सक्ट गंदे जुम्ले कहें तो बात मेरे सामने आके रिपीट किया अगर तुने मेरे अरिया मेरे सामने मैं तुझे नहीं मारा तुझे दो बाप का कोई पागल का इल्दाम लगा है माध लगा है तुम तो कभी नहीं खड़े हुए मैं इस आडियो वाले की बात करो यह तो कभी नहीं कि कुछ कहते कि भाई क्यों तुमने ऐसा हमारे अकाबिर को कुछ कहा हम जैसे जाहिल लोग इनको कोई इल्म नहीं है उसके बाउत भी अब कम अपनी कम इल्मी से अकाबिर देवबन का दिफा करते हैं और ढून ढून के अबारते निकल करते हैं मैंने आडियो वीडियो की शकल में मेरी क्या हस्ती है उसके बाद भी हम लोग ने कोशिश करके कई जवाबात नेट पे डाले आज फजाएल आमाल को शिर की किताब कहा जाता है वाल मैं देवबन को कहा जाता है कि यह तोहीदी नहीं है मुश्रिक हैं समझे उसका दिफा हमने किया हम लोग खुद जो है उस कितनी जितनी भी कोशिश अल्ला की तरफ से हो सकी थी हमने की आज तुमने एक जुमले को पकड़ लिया और उससे माना दल्ला पूरी लोडियों में शेह जिकरिया और मुफ्ती शफी उसमानी और सबके कुर्बानियों को बयान करके उस बंदे यह तासू दे रहा है कि मैं आप सबके खिलाफ हो गया हमाद ला अंजे बात को यह इनके धिनका धोका है और वो कह रहा है साथ में कि आफता भाई आप पता नहीं कौन सी काफ से खता हो गई कि अतनी बड़ी बात आपके जुबान से निकलवा दी देखो मेरे भाई बात को समझने वाली बात हो सीन भाई कि सिर्फ एक वजाती तहरीर जो की दिवबन से आई ठीक है जिस पर मुफ्त साथ साथ की के बारे में कहा गया कि हम इनकी मुसा एसल कर समया परता है कोई नहीं जबाहर के दर भी है उस उस मुह चाहल जहांदा नहां दमर्द के है रखनपुरी की साहिन आई और वलमय देवबंध मेंसी बहुत सारे ले डेवबंध TOP जो है वो उत GYNA तुमuman तुम मैं अगर उस मामले में नं अकाभिर का सथे इतनानी रखते तो मैं मैं समझ पा रहा हो कि तुम मैं मैं-और मेरी अखीदे क problématique कि नहीं रहें अगर मेरे मेरे नहीं रहें नहीं तो यह सब को मैंनेकोर, at unese subject छब को जुबा इसको का चारी नहीं कर देना हो, मैं मांता हूं अगर कोई जुम्ला मेंन मेरे जबां से निकला में है जो मुझा साथ के तहरीर आई वजाहिती इसका मतलब यह नहीं कि हर उनका फत्वा मैं माधरला उसको गलत कह रहा हूं और इस एक वजाहती तहरीर के मुखालिक तो बेट मिनानी तो कई लोगों ने जाहिर की है वरना इसना उम्मत में इंतशार क्यों हो मुझे एक रहे हैं कि मुझा साथ जो है वो पूरी मुन्तखब में मिश्कात को पूरे मुन्तखब में छाप दिया और जिहाद की हदीसों को यह तबलीग वाले अपने मफाद के अपने लिए इस्तेमाल करते हैं जो कि कुरान में तहरीफ है बराबर तो मैं को किसी ने दिभेजा मैं भाई यार मैं बहुत छोटा हूं उस बहुत इंतिशा इतना जादा नहीं था लगी मुझा साथ सो पहले सी थोड़ा थोड़ा उनका इश्काली जहन है वो बोलते हैं और वह इलम वाले हैं बोल भी सकते हैं तो मैंने इतना कहा कि भाई यह जो इश्काल शेक मुलाना मुझ पालमपुरी साथ कर रहे हैं यह इश्काल हो बहुत तो उस जमाने में भी हुआ जब शेक जब तबलीग काम शुरू हुआ था तो उस वक्त शेक जिखरिया रहमतुल्ह लें उन्होंने किताब लेखी तबलीगी जमात और उसके अधराद प्हतराजाद और उसके जवाब उसमें सबसे पहला इतराज यह नकल किया है कि लोग कहते हैं कि तबलीग वाले जिहाद की अधराद के लिए इस्तेमाल करते हैं उसका जवाब फिर हजरत ने उसका इल्मी चार सफ़े का तीन सफ़े का जवाब दिया है और कहा है कि इमाम बुखारी रहमतुल्ह जुमा के फ़जायल में जिहाद की अधिसों को इस्तेमाल कर सकते हैं तो में शेख जिखरीया जुमाल को क्या कहोगे बोलो कि अगर इस मामले में मैं कहूं हूंैं कि इस मामले में मुफ्ति साहिज पालनुपूरी की को नहीं मानता लिकि शेख जगरीर मतरूलाख साहितेन बड़ा झालुए और मैं उनकी तायित करतों इस मामले में तो मैं देवêt बंदी नहीं रहा जीए जीए अब मुफ्ति सहाइड पारणपुरी साब का एक हो जो मुख्ति सहाइड ने बोला कि पांच लाग अठासी हजार लोग घुम्रा हो गए तो मुख्ति सहाइड साब ने कहा कि यह यह बोगस बात है और जिसने लिखा उसने भी गलत लिखा अच्छा यह उडियों उनकी चल रही है अब उसके मुकाबिल उसके मुकाबिल इतने बड़े मुफसिर तफिर मज़री वाले रहमतुलाले और तफिर रूहलमानी जो की हन्फिया की बहुत बड़े आदिक उज्रे हैं रूहलमानी जो है उन्होंने अपनी किताब में 528,000 की आदत को नकल किया बड़े हो कि मैं मुख्ति सही साब की बात को नहीं मानता और में तफसीर मजरी सर्छीवाले की बात को मानूंगाip 1 माने ऑन气 हो गया मुझे बता ही ना कि एक दोनों तरफ अगर देवबंध ल्मा खड़े हैं डेवबंध ल्मा आपकर तु नहीं है ना नजरीय का है जमाने चार्वारी मदरसे का नंदीन नाम नजरीय क्या है उसी देवबन से निकल के वल्मा इक्रामपुरी दुनिया में आज जो है वो च्छाय हुए है तो अगर कोई देवबन दी वल्मा कहीं से भी अगर किसी मसले में कोई इल्मी इकिलाफ करे तो मैं अगर एक वल्मा देवन्द की तरफ हो जाओं तो मैं देवन्द का गुस्ताफ हो गया यहीं जितनी बेवकूब यहली बात है मुद्दी साहिज साथ पालनपुरी का भी एक लोग शेयर कर रहे हैं मैं तुस्तों जादा बात नहीं करना चाहता एक आप वोखले इलमी बात बता रहा हूँ अजरत ने लिखा है कि मैं ल्ला रथ रबुल इजत के बारे में मैं कहता हूँ ल्ला अर्श पर बैठा है लेकिन कैफियत क्या है मैं नहीं जानाता मैं ये नहीं कह रहा हूँ माज़ाला, माज़ाला, मुफ्तिश शाहिए साब काकीदा कुछ गलत है मुझे अल्ला इसी बात करने से बचा है लेकिन मैं यह कह रहा हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि हमारे वल्माई कराम जो है जब गेर मुकलबीन यह कहते है कि अल्ला आश पर बैठा है तो हमारे वल्माई कराम उसका रत करते है क्यों रत करते है क्योंकि लफ़ बैठना कहने से आदमी के जहन में मखलूग की सिफ़त लाजिम आती है कि मखलूग जैसे बैठती है ऐसे अल्ला बैठा है तो हमारे लोग कहते हैं कि बाई, अल्ला के लिए ये लफ़ को ही मत ताकि आदमी का खयाल भी ने जाओए बैटने की तरफ मैं जीता हो जैसे अल्ला के लिए कुरान में आया कि अल्ला का हाथ अल्ला की आख अल्ला की पिंडली वगेर वगेर अलफाज ले कुरान में इस्तिमाल हुएं बरबर अब यद का माना हाथ होता है पुरी एह सब जानते हैं कि हाथ के माने यद होते हैं बरबर लेकिन फिर भी हमारे अहले सोल जमात के वलमा कहते हैं कि हाथ जब इनसान होंगे तब यद का माना हाथ लिया जाएगा लेकिन जब खालिक काइनात अपने यह यह दिकलर इस्तिमार करें, तो स्रिफ सुकूत अख्तियार करो और यूं कहो कि इसका माना ला के सिवा तो इनी जाना, क्यूं? इसलिए कि तुम अगर यह कहो गया कि हाथ, हाँ, आल्ला का हाथ तो है, लेकिन कैसा है, हम नहीं जानते, तो गोया तुमने एक आदमी को फू सुर जमात में कहा कि ऐसे लवज ही न कहो, बलकि यूं कहो कि यद का माना कुदरत है, ताविल की यद का माना कुदरत है, आयन का माना हिफाज़त है, इस तरह से ताविल की ताकि आदमी के जहन में जो है न, वो तसवर ही नहीं आए कि हाथ सब किसी तना का भी हाथ है, समझ क्यों को लोग यहीं तो कहते थे कि अल्ला का हाथ कैसा है अल्ला का हाथ कैसा है तो जवाब में यह लोग कहते थे कि भाई हाथ का माना कुद्रत है हाथ आयन का माना हिफाज़त है और कहा कि हम जन्मियत के दर्जे में ताबिल करते हैं अब इन मानों में अगर मैं कहूं कि मुफ्ति सहील साब को थोड़ा सा आतिया जिम्ले में करना चाहिए था या तो वजाहत कर देते यहां पर जो गैर मुकलदीन की समग्ध जो अपना अकीदब बैठने का मैं उसकी तरफ इशारा नहीं कर रहा हूं मतलब मैं यह नहीं कह रहा हूं उ हम तो दाविल करनी पड़ेगी यहां हमारे बड़े मुफ्टिय हैं हम तो ताविल करने पड़ेगी कि हजरत का ऐसा चीदा नहीं है अजरत नहीं मानों में लिखा लेकिन इभःाम तो हो रहना है नहीं हयाल नहीं रहा है नहीं हरा रहना जैसे ख़ैने को उम उल्टक टिए भी कि निक्षना नीच यह मेरा मोकिफी उसकी तरफ है तो में उसमें अगर एक की ताहिद कर दू तो उससर मेरे बारे में गुस्ताकी का इलजा मैं आपने अइसा लगा दिया कि गोया माजल्ला मैं पूरे वल्मा देवबन के नजरयात उनके आकाइद उनके मासाहिल आज भी मौाँ साथ साथ अगर कुछ दाती बात कहते हैं, यह जो हाथ की महल जकात होती है, लहादा जकात को तो उसके मुस्तवी पर पहुंचा हैं, और मदर्से में पर पाक माल दें, ताकि दीन का नशो नुमा पाक माल से पाए, अब मैं कहता हूँ मौाँ साथ साथ को यह कि टकवे यह तकवा है यह इंका क्या है, ये फतुवे की रूस इनकर नहीं लेता हूँ, जो भी वूँ मसाइल बैैं करते हैं, जिसके उपर कुछ कह रहा है, हम बिलकुल हम की ताईद कर रहे हैं, और कह रहे हैं कि देवबन के एल सु जमाद के जो मजरियात और जो मसाइल हैं उसके खिलाफ मौना साथ क्या कोई भी जाल हम उसकी बात नहीं मानेंगे तो अब मेरा एक जुम्ला सिर्फ कि मौना अशेद मुद्भी अबुल-कासिन नुमाने क्योंकि शुरा की पाहिद में हैं इसके लिए जो है ऐसे फत्वे दिये हैं अब लोग ना जाने क्या कि वह इवह इत्प्षाइड की यू है खिए जो बाते मीनदी हुए वह उसको कहे दिया हOoh मिरी जुबान से कुछ जुम्ला निकला जो घ़र मुना सिकता मैं उससे बी तुल्यू करता हूं मैं बहुत चोल्टा आडमि हूंате लेकिं इस आदमी ने कि मैं चाहता तो आफ्तार सिद्धिगी को फोन करता है। लेकिन मुलाना इनुर साथ पारणपुरी फर्माया करते थे कि इस काम करने वालों को मुणादरा नहीं करना चाहिए। तो मैं कहा रहा हूं कि तुम यह बात आज जमाने से मौलाना आमरी शेख को नहीं समझाते हो बड़ावर जी जी उनको तो कोई की समझा रहा हूं जब वसीम भाई जब मैंने पहली मरतवा मौलाना आमरी शेख से बात कि ती आप यकीन मानों मुझे कई मुफ्ती और कई आलिम के फोन है और मुझे डाड़ डाड़ के ता कि तुम बड़े मुनाजिर बनते हो तुम पहला रहे हो मैंने का अल्ला अल्ला रभूल इजट जानत बुरे नहीं बेपा उसका नंबर नहीं है बोला आपको मेरा नंबर मिला उसका नंबर नहीं मिला यानि जो बंदा शुरू से शुरू से लोगों को कॉल करता है और शुरू से लोगों को अभी तक कॉल कर रहा है और कितनी कितनी तहरीरें लिखता है वो वाट्सप पे आप कि बेटा, यह हमारा काम में है, यह आप इतना चुछ आ रहे हो, दोनों तरह अचागरीन है, दोनों तरह बड़े लोग हैं, बसकि लोग खुश है उसके हरकतों से, कि इतने खुश हैं, कि में को तो मुझे जब उसमें फोन किया तो तो मेरा नंबर कतर से उसको आया था, सोच तो में आपने यह कह यह आड़ियो भी मत चलाएं, बोला हां यह थोड़ा से बना गया है, बोले आप तब भी एसको चलाने दीजिए, आमिर शेख इतना बड़ा यहां पर वो इसकी आड़ियो चलती है, इतना चलती है कि साथी हमें परेशान करके रखें, और ताथी कहते ह साथ ही कहते हैं अगर बाद करनी है तो आमी शेक का नंबर दे इसको इनको आमिरशेक से बात करें यूनutar को इनको को फूं करकी नहीं समयाते है तो मुझे रूद के रीह तो नहीं करने भाई तुम ने एक कर लिगा अभी आमिरिशेक से बात कर लो साम खामोशी रखना चाहिए अब लेकिन मजबूरां जब उसने मुझे फोन किया था पहली मरत बाद तो मैं क्या को रूंगा मजबूरां मुझे बात करनी पड़ी चार-पांच मरत बात करनी पड़ी तो जो असल आदमी है मुझे तो बड़े-दलाइल के साथ समझा रहे हो क्या काप री में हमेशा एक खिलाफ रहा है हम छोटे हैं खामोश रहना चाहिए ये बात उसको समझाते है इसको तो इसले जाता समझाना चाहिए उसकी तो सेकटरो ओडियो चल रही है और उसके तो फोन फान चल रहे लोगों को, कोई किसी के अंदर, किसी के अंदर ये इल्मी जार इतनी जारी शूरा वालों में, कि उसको फोन करके समझाएं कि आप मुलाना आमीशे कवाप बंद कर दीजे खुदा के लिए, इसको छोड़ दीजी अल्ला पर, दोना तरफ अका करता है। तो हमने तो ऐसा अभी तक नहीं किया, बरावर हमने किया, मैंने कल भी हो साथ ही से कहा और आपको भी कहता हूं, कि हमारे जो भी साथ ही, अगर कोई इंकरादी तोर पर मुला साथ की बहुत ज्यादा हिमायत में और बहुत ज्यादा उसमें शूरा ओलों की, अकादरीन की, मु नाम हो लाडियानी फिरका बड़ाबर और तुमने सेखड़ों गुरुप बना दिये चैनल को मुलाना इब्राहिम देवला साथ ने इजारत दी थी घूरुप बनाओ साधियानी फिरकेगा रज्य साथ के नाम से बाई यह बड़े हैं यह दोनों बुदरुप बड़े हैं इन तुम काइब काजिए फिरकण तुम तुम केटली वह जो काम किया ए जो फारुप ब иг Elliot ने काम किया ए वो काम किजह तुमको मलुना इब्राहिम देव्लास ने दी है पुछना चाहिए हमारे बड़े हैं, दोनों तोरफ इक्तिलाव है, हाफताब सिद्धी की क्या हवाइसियत है, उसको तो छुपे रहना चाहिए, ये आडियो रिकॉर्ड करने वाले को चाहिए ने क्या में इशक को फोन करके ये बात कहें, बराबर, ये कैसा इंसाफ है, ये इंसाफ ये दोगल पने, मैं कहता हूँ, ये इल्म के साथ ख्यानत है, इल्मों की, और इतनी बड़ी मैंने एक जुमला कहा दिया, उस पर माधाला सुम्ह माधाला, मैं वल्मा देवबंदी नहीं रहा, मेरा देवबंदी को मैं मुखालिफ हो गया, मैं कहना हूँ, जब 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 मु उनको ठुड़ी ही है कि आप हंपेस से निकल गए, अब अनिफान अम्तुल्य आले की शागिर्दों ने इसकिलाफ किया है, क्यों हंपेस किया है, बिल्कुल निकल गए, ये इल्म के साथ ख्यानत है, और यही ख्यानत आज भी हो रही है, जब आदमी की जबान से कुछ जु लेकि इनके खिलाफ जा रही थी, तो मौना इसु तो गिहान भी शरीद रह्मतुल्य आले में उस पर कलम ने चलाया, लोगों ने इनको सामने कहा, लेकिन कहा कि पहले मैं मौदूदी को लिखोंगा, और लिखकर पूछा, कि आपकी जो तफासीर है, या कोई किताब उन्हे किताब दिखी दिए कही थваी हरी किताब, हर जर माया की किया आपे जो उससे वह माने तक यह यह समझ में आ रहा है, आपका माना मतलब है, तो जब मौन॑दी ने कहा, कि हां हां, जो आप समझ रहे मेरा वह माना मतलब है, तब जाको मौना जुसिल ज्यानमी dense के खिलाurg बेंस अगर हम उस पर कुछ कोई कहे तो अभी दिफा होना शुरू हो जाएगा ताविले शुरू हो जाएंगी बरावर और यही बात में शुरू में कहीं जी भाई इसी तरह से थोड़ी उसाथ अगर मुलाण साथ साथ की बातों के ताविल किकी जाए तो मसला खतम हो जाए वही मे अगरा शुरू हो जाए ताविले शुरू आप तरह सबातों की जे तो मुलाण से ने आशा में कहुंदे के लाए वह होगारे मिनाजी बॉरू काषिए भी पर सुट पर सुट कारें हैं सब्सक्राइगे घुडिया शुरू को जाए भी करते को ने इसे एक हम झारू है ने तो हमको ऐसा इसलिए मैंने कहा कि इस तरह की शराइद से कुछ लोगों को बेइत्मिनानी हो रही है उसी को मैंने सिर्फ कहा कि भाई मैं कह रहा हूं कि आप लोग बिल के वलमा दियूबन से ऐसी एक लेटर पेट में लिखा लाएं कि मौना साथ सब किस किस तरह रुजू करे कहां कहां रुजू करें उसके बाद हम कोई शर्थ नहीं लगाएंगे तक बोंड़ा थो त्क रही कर ले वopardें लिए लेकिन आजिया चार रुजूना है या नहीं एक पिनान नहीं है और वह रह सिनाव किसी लगता है तबलीकी जमाद के को नहीं बह्ता, नेसे प्रीक आसे जारते हुए, इंहde Elektव की आचेनग içए ट्रहुन करें। अफ़ाइक छिण Conda 21 कि ऐन इन्होंने अपनी आउडियो में मुफ्ति शफिय उस्मानी एश्राफ ली थानवी शेख जखरिया सब की कुरवाईया बयान कर रहे हैं यह बन्दे आप बरहा हैं बयान करो आप उसका सवाब मिलेगा लेकिन तुम किस कॉंटेक्ट में बयान कर रहे हैं बरहा बरहा हुआ है अब दिफा कर रहा हूं अब दिफा कर रहा हूं अज वजाले में इतने भी सबसे जादा तो मेरी रिकॉर्डिंग चैल रही है मैं कोई और भी महाफ करके कोई बरी बात करता हूं औरना अलाम मुझके बरी बात कराओ है और अनला अल्लाय जगत और अपनी तर इसका आपनी तरफ कि तुमने मेरे खिलाफ आडियो बनाई मैं तुमको गैरंटी से पहता हूं तुमने इतनी कोशिश करके एक भी आडियो बनाई ये अभी तक इसे एले हदीश भरेंदी के खिलाफ तो आफिर तुमको क्या ज़ल्बी से दिफा में खड़े हो गए और गोया ये थाइज करने की तुमक बाड़े वल्माइदेबन के मुखालिपें अकाबिर कि शान में गुस्थागी करते हैं ये सब बात बाते हैं अल्लाः रब अलब इज़त हमारी इफायद सर्माइए और ऐसे कम फहम फेहम वालों से अल्लाह उम्मत की इफायद सर्माइए हैर और उस काम में कहीं कि पैसी न पिसी हट तक वह लोग कोशिशिश भी कर रहे हैं इसी तरह से निजमुद्थिन और देवन को आपस में खिरा दो ताकि हमारा काम हो जाये जैही कोशिश है यहीं की कोशिश है बाति कि निए थे हैं, ल्Laimah, उसको खतन करे ऐसको तौबात करे और हमारे अल्लप आपनी निजाम दि की इफायद फर्में हैं, लुधा की बुद्ध हो और भी इस टी बातिंट अधान को लुधारिम को उनके मंसुलों भुद हो आमीन, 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 ऑनी मेरी यह गुजारिश है आप से वस्ति में आप इस और भी पैलाएं, इस आडियों को भी फैलाएं, जरूर जरूरा इखा अपने अपनी तरफ से लिख के फैलाएं, कि कुछ लोग जो है वो एक अतानी कौन आदमी उसका नमर मी नहीं पता है, उसन आलेको ओलेकों लेच्टिक्षॉ